भारत से अपने प्यार नसरुल्ला के लिए पाकिस्तान गई अंजू ने पहले तो बिना पहले पती से तलाक लिए नसरुल्ला से निकाह कर लिया उसके बाद इसलाम अपनाकर अंजू से फातिमा बन गई पाकिस्तान के पुलिस अधिकारी ने ये बात पाक मीडिया के जरीय सब के सामने रखी थी लेकिन इसके बावजूद नसरुल्ला और अंजु इस खबर को महज अफवाह बता रहे थे लेकिन अब खुद नसरुल्ला ने अंजु से शादी और अंजु ने इसलाम कबूल करने की बात के सच को बताया है नसरुल्ला ने कबूल कर लिया कि अंजु यानि फातिमा अब उसकी बीवी है नसरुल्ला ने अंजु को लेकर कई और बड़ी बाते बताई है नसरुल्ला ने दावा किया कि पाकिस्तान की सरकार अंजु को नौकरी और घर देगी अंजु सब कुछ अपनी मर्जी से कर रही है इसलाम अपनाने की वज़े से अब अंजु को जल्दी पाकिस्तानी नागरिकता भी मिल जाएगी और अंजू भारत जाकर अपने बच्चों को वापस पाकिस्तान ले आएगी अंजू के पहले पती अर्विंद की माने तो अंजू से रिष्टे बिल्कुल ठीक थे और अंजू के पाकिस्तान जाने के बाद से बच्चे अंजू से काफी नाराज हैं और अंजू का चहरा तक नहीं देखना चाहते। और अगर अंजू आपके उपर प्रिशर बनाएं, दबाव बनाएं कि मैं बच्चो की कि स्टडी लेना चाहती हूँ, तो नहीं, ऐसा हो नहीं नहीं देंगा। अभी को पापा एकसप्ट कर लीजे फिर से, तो आप? बेटी कहेगी नहीं, मेरे कोई बिजवास है। वहीं नस्रुल्ला ने अंजू को लेकर ऐसे ऐसे दावे किये कि सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। नस्रुल्ला ने कहा कि हमारी तरफ से अंजू पर कोई दबाव नहीं है। अंजू तीन साल से अपने पती से अलग रह रही थी और कोर्ट में तलाक के लिए अपील भी की थी। मुझे डर है कि कहीं भारत में अंजू पर हमला न हो जाए। बच्चों की वज़े से अंजू भारत वापस जा रही है। वीजा के खत्म होने से पहले ही अंजू भारत जाएगी। अंजू अपने बच्चों के लिए पासपोर्ट अपलाई करेगी। लेकिन नसुरूला की इन बयानों ने अंजू की पोल खोल कर रख दी है। अंजू नसुरूला की भारत धी में लाँ से अं-उराएगे। कर दो कर दो